Hello guys, welcome back to my channel. जो आज ये रिक्रूटमेंट है ये क्लास फोर की है, H P state cooperative wool procurement and marketing federation में है। इसमें जो है टेन पोस्ट के लिए शिप शेयरर की पोस्ट निकली है कॉन्ट्रैक्ट बेस पे, जैसे कि आप ये देख सकते हो। और एप्लीकेशन फॉर्म भी आपको इनकी साइट पे ही मिल जाएगा। इसमें जो टोटल टेन पोस्ट हैं, इनमें जर्नल की फाइव है, ई डब्ल्यू एस की वन है, ओ बी सी की दो पोस्टें हैं, एस सी की दो पोस्टें हैं। अमाउंट जो सैलरी मिलेगी वो सिक्सटी परसेंट होगी फर्स्ट साल की। और जो इसमें क्वालिफिकेशन मांगी गई है उसमें मैट्रिक पास होने चाहिए, और मतलब वो जैसे कि कंडीशंस है आपके क्लास थ्री और फोर के लिए कि वो हिमाचल की किसी स्कूल में जो लोकेटेड है उधर से ही पास होनी चाहिए। और इसमें जो आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए शिप शेयरिंग का रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट या ट्रेंड अंडर जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या गवर्नमेंट ऑफ H.P के प्रोग्राम होते हैं उनमें से आपके वहाँ सर्टिफिकेट होना चाहिए। और मिनिमम टू ईयर का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए आपको शिप शेयरिंग में, with minimum of two thousand five hundred ships per year और five thousand ships on in total in two years. Okay, तो जैसे कि शिप शेयरिंग हो गया, मतलब आपने जैसे बाल जो काटते हैं इनके वूल जो अलग करते हैं शिप की, वो एक्सपीरियंस आपके यहाँ होना चाहिए। और एज लिमिट जो है वो eighteen to forty five years की है। प्लेस ऑफ पोस्टिंग कहीं पे भी हो सकती है। और इसमें जो आपको अप्लाई करना है वो एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो फिलअप करके भेजना है। और लास्ट डेट जो है वो आठ अप्रैल है अगर जो नॉर्मल एरियाज़ हैं, और जो ट्राइबल एरियाज़ लाहौल स्पीति, किन्नौर, पांगी, भरमौर सब डिवीज़न जो है जम्मू डिस्ट्रिक्ट, डोडरा, कवार है, शिमला का, उनके लिए तेईस अप्रैल जो है लास्ट डेट है। एप्लीकेशन फ़ीस जो फोर हंड्रेड रुपीज़ है जनरल कैटेगरी के लिए और हंड्रेड है रिजर्व कैटेगरी के लिए। और इसमें फ़ीमेल के लिए कोई भी फ़ीस नहीं है। और इसको जो आपको फ़ीस पेमेंट जो करनी है वो डिमांड ड्राफ्ट की फॉर्म में करनी है। और जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है वो एटी फाइव मार्क्स जो टेंथ के परसेंटेज है उसके बेस पे होंगे। और जैसे मान लो आपने टेंथ में नाइन्टी परसेंट मार्क्स किए हैं तो एटी फाइव का नाइन्टी परसेंट जो है आपके वो लग जाएंगे एटी फाइव में से, ठीक है। और वैसे ही आपका इवेल्युएशन होगी फिफ्टीन मार्क्स की। और इसमें आपको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ डेट ऑफ बर्थ मतलब matric, bonafide Himachali, S C, S T, O B C कोई रिजर्व आपके यहाँ हुआ है तो वो भी सर्टिफिकेट भेजने हैं। अगर आपके यहाँ फिफ्टीन मार्क्स में जैसे आप बैकवर्ड एरिया है, पंचायत है या लैंडलेस है, नॉन एम्प्लॉयमेंट है, वो सर्टिफिकेट भी आपको भेजने हैं। अगर आपके यहाँ बी पी एल है, विडो, डिवोर्स है, सिंगल वुमेन है, मतलब जो भी आप फिफ्टीन मार्क्स के उसके सर्टिफिकेट भी होती हैं वो भी आपको साथ में ही भेजने हैं। और इसमें जो आपको एक और चीज़ याद रखना है कि आपको Should also one address self envelope जो है वो नाइन बाय फोर इंच का जो होता है उसमें टेन रुपीज़ की स्टैम्प के साथ वो भी सेंड करना है, मतलब आपको अलग से अंदर डालना है। उसमें self one one self address जो बाहर अपना एड्रेस लिखना और वो अंदर डाल देना है जिसमें आप फॉर्म वगैरह भेजोगे उसके ही, ठीक है। और टेन रुपीज़ की स्टैम्प भी उस पर लगानी है। अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए तो आप एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करके वहाँ से देख सकते हैं। Thank you.